पीछे जो हमने लेक्चर्स किए हैं वो इंटीग्रेशन पे थे हमारे 3.1, 2 एंड 3 हम कर चुके हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज नंबर 3.4, लेकिन इसके लिए कुछ पॉइंट्स हैं वो क्लियर कर लेते हैं। डिफ्रेंसिएशन की अगर बात की जाए तो डिफ्रेंसिएशन में क्या था कि अगर आपके पास डिफ्रेंसिएशन बाय सब्स्टिट्यूशन भी करते थे हम, ठीक है, उसके बाद हमने वहाँ पे कुछ और रूल्स लगाए, प्रोडक्ट रूल था, क्वोशेंट रूल था, ठीक है, और कुछ फार्मूला से उनको यूज़ करके हमने ये सारी डिफ्रेंसिएशन की। अब अगर हम बात करें इंटीग्रेशन की तो अभी तक कुछ फार्मूलाज थे इसमें जस्ट वो हमने यूज़ किए हैं, ठीक है। प्रोडक्ट और क्वोशेंट का अभी तक इसमें कुछ भी ऐसा नहीं आया कि हमें प्रोडक्ट इसमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती प्रोडक्ट क्वोशेंट रूल की। क्लियर। हमने जस्ट चेक करना होता है कि जो फंक्शन गिवन है क्या उसका डेरिवेटिव साथ मौजूद है, अगर मौजूद है तो हम उस पर डिफरेंट डिफरेंट प्रोसीजर से उसको इंटीग्रेट कर लेते हैं। अभी जो हम 3.4 स्टार्ट करने जा रहे हैं उसमें एक स्टेप, एक प्रोसीजर है हमारे पास Integration by Parts. वो कब करेंगे हम? जैसे हमारे पास अगर क्वेश्चन आ जाए साइन स्क्वायर एक्स और कॉस एक्स डी एक्स, दो फंक्शंस आ गए, अगर ये फंक्शंस हमारे पास आते डिफ्रेंसिएशन में तो हम सिंपली इस पर प्रोडक्ट रूल लगा देते अगर ये डिफ्रेंसिएशन में होते। चूँकि ये डिफ्रेंसिएशन में नहीं है, हम यहाँ पे इंटीग्रेशन कर रहे हैं, तो यहाँ बाय वो जो है क्वोशेंट रूल की ज़रूरत नहीं होती, प्रोडक्ट रूल की ज़रूरत नहीं होती। सो हम पहले हम ट्राई करेंगे कि जो साइन है उसका डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स, वो साथ मौजूद है, सो हम साइन पे पावर रूल लगा देते हैं। सो इसकी इंटीग्रेशन अगर हम करेंगे तो वो आ जाएगी टू प्लस वन, यानी कि इसकी पावर में एक ऐड किया और उसी पावर से डिवाइड कर दिया, साथ में constant of integration. So this will be sine cube x over three plus c, because इसका डेरिवेटिव साथ मौजूद था। क्लियर। तो यहाँ पे हम इस तरह से इसको सॉल्व करेंगे। लेकिन नेक्स्ट हमारे पास अगर क्वेश्चंस आ जाएं कुछ इस फॉर्म के कि जिसमें डेरिवेटिव साथ मौजूद ना हो, कोई ऐसा फंक्शन हो जिसकी कोई साथ में सेंस नहीं बन रही है डेरिवेटिव होने की, लाइक अगर ये साइन एक्स है, ये एक्स है, मतलब ये कि ये अलजेब्राइक फंक्शन है और जो ये वाला है this is trigonometric function. अब इस तरह के फंक्शंस दो साथ आ गए हैं तो इनको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम यहाँ पे लगाएंगे integration By parts. Integration by parts में क्या होता है कि आप जो फर्स्ट फंक्शन होता है, एक फंक्शन है उसको फर्स्ट कह लें, दूसरे को सेकंड कह लें। अब यहाँ भी एक तरीका है कि फ़र्स्ट किसको रखना है और सेकंड किसको रखना है। बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे जिनमें हमें दो फंक्शन नज़र आएंगे जो एक दूसरे के डेरिवेटिव्स नहीं होंगे, लेकिन उनको इंटीग्रेट करना होगा, तो उसके लिए हमें चेक करना है कि फ़र्स्ट किसको रखना है और सेकंड किसको रखना है। अब सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि किस तरह की पेयरिंग्स आ सकती हैं हमारे पास, ठीक है। सो, ये कुछ टाइप्स हैं जो हमारे पास आ सकती हैं क्वेश्चंस की फॉर्म में। फर्स्ट में था एक अलजेब्राइक फंक्शन है और साथ में ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ठीक है। या अलजेब्राइक फंक्शन या लॉग फंक्शन, ये दोनों एक साथ आ सकते हैं। अलजेब्राइक के साथ इन्वर्स फंक्शन, अलजेब्राइक के साथ ही आ रहे हैं, या तो ट्रिग्नोमेट्रिक या लॉग या इन्वर्स फंक्शन, या फिर सिंपल लॉग एक्स आ सकता है, लॉग के साथ कोई फंक्शन आ सकता है, सिर्फ एक फंक्शन, ठीक है, साथ में उसका कोई डेरिवेटिव नहीं है, कोई अदर फंक्शन नहीं है। सिंगल इन्वर्स फंक्शन आ सकता है, एक्सपोनेंशियल और अलजेब्राइक फंक्शंस आ सकते हैं, एक्सपोनेंशियल और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस आ सकते हैं। अब हमने चेक करना है कि किस फंक्शन को जो है वो हमने फर्स्ट रखना है और किसको सेकंड रखना है। अब चेक करें, जब आपके पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन और अलजेब्राइक आ जाएंगे तो हमेशा आपने अलजेब्राइक जो है उसको फर्स्ट रखना है और ट्रिग्नोमेट्रिक को सेकंड फंक्शन रखना है, ठीक है। अलजेब्राइक को हमेशा फर्स्ट और ट्रिग्नोमेट्रिक को हमेशा सेकंड फंक्शन रखेंगे। जब आपके पास लॉग आ जाएगा साथ में अलजेब्राइक आ जाएगा तो लॉग को आपने हमेशा फर्स्ट रखना है और अलजेब्राइक को सेकंड। ट्रिग्नोमेट्रिक के साथ अलजेब्राइक आए तो ट्रिग्नोमेट्रिक को सेकंड रखना है, लॉग के साथ अलजेब्राइक आए तो लॉग को फर्स्ट रखना है, ठीक है। इन्वर्स में भी आपने टेंजेंट वाले को, इन्वर्स वाले को फर्स्ट रखना है और अलजेब्राइक को सेकंड। लॉग में और इन्वर्स वाले में आपने लॉग को और इन्वर्स वाले को फर्स्ट रखना है और दूसरे को अलजेब्राइक को आपने सेकंड रखना है। लेकिन ट्रिग्नोमेट्रिक और अलजेब्राइक में आपने ट्रिग्नोमेट्रिक को सेकंड फंक्शन रखना है। क्लियर? अगर सिंगल लॉग आ जाए तो इसमें सिंगल लॉग को हम लिख सकते हैं वन और साथ में लॉग एक्स, मतलब साथ यहाँ वन हो सकता है और साथ में लॉग एक्स। जब वन जहाँ भी जिस फंक्शन में भी आप जिस इंटीग्रल में वन रखेंगे, वन को हमेशा आपने सेकंड रखना है और जो साथ फंक्शन होगा उसको फर्स्ट रख लेना है। लॉग को हमेशा हम फर्स्ट रखेंगे, ठीक है। जो इन्वर्स फंक्शन है उसको भी हमेशा हम फर्स्ट रखेंगे। जो सिंगल फंक्शन था उसमें साथ में वन को इंट्रोड्यूस करवाया और वन को रख लिया सेकंड फंक्शन और इन्वर्स को फर्स्ट। हमेशा इन्वर्स वाले को और लॉग वाले को आपने फर्स्ट फंक्शन लेना है। क्लियर? एक्सपोनेंशियल और अलजेब्राइक आ जाए, इसमें आपके पास चॉइस है, आप किसी को भी फर्स्ट और सेकंड रख सकते हैं, लेकिन जो बेस्ट वे है वो यही है कि एक्सपोनेंशियल जो है उसको सेकंड रख लिया जाए और अलजेब्राइक को फर्स्ट रख लिया जाए। क्लियर? उसके बाद एक्सपोनेंशियल और ट्रिग्नोमेट्रिक आ जाते हैं, इसमें भी आपके पास चॉइस होती है, आप जिसको चाहे फर्स्ट रख लें, जिसको चाहे सेकंड रख लें।
ठीक है, जिससे आपकी, आप समझते हैं बेहतर तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। अब हम आते हैं अपने फार्मूला की तरफ। अगर आपके पास दो फंक्शंस इस तरह से आ जाएं, f x g x d x, different functions हैं, आपको करना है इन्हें इंटीग्रेट। अगर एफ फर्स्ट फंक्शन है और जी सेकंड फंक्शन है तो इस पर फार्मूला कैसे लगेगा, यहाँ लगेगी bracket first, first function as it is, ठीक है, फिर इंटेग्रल आएगा और वो आएगा सेकंड फंक्शन का, ठीक है, फिर माइनस, फिर होल इंटेग्रल, ठीक है, अंदर आ जाएगा फर्स्ट का डेरिवेटिव, ठीक है, और फिर integral of g of x d of x, ये सारा यहाँ पे और साथ में डी ऑफ एक्स, ठीक है। इसको फिर से मैं क्लियर करके लिख के बता देती हूँ। अगर दो फंक्शन इस तरह से मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में आ रहे हैं, आपको उन्हें बाय पार्ट्स यहाँ पे लिखेंगे, बाय पार्ट्स इंटीग्रेशन इनकी कैसे होगी, this is equal to bracket आएगी, first function as it is, integral of second, ठीक है, माइनस होल इंटेग्रल, फर्स्ट का डेरिवेटिव, इस इंटेग्रल को लगा के फिर आपने फर्स्ट का डेरिवेटिव लेना है और साथ में आपने ये वाला फैक्टर यानी कि सेकंड फंक्शन का इंटेग्रल एज इट इज़ यहाँ पे लिख देना है, फर्स्ट का डेरिवेटिव और इंटेग्रल का साइन यहाँ पे लगाना है और साथ में आपने डी एक्स इस पूरे के साथ लगा देना है, ठीक है। So this is the integration by parts, ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैं सॉल्व करके बताती हूँ आपको कि किस तरह इसको सॉल्व करेंगे हम। अगर क्वेश्चन आ जाए हमारे पास फर्स्ट वाला x sine x, sine x को रखा सेकंड फंक्शन, इसको रखा फर्स्ट फंक्शन। अब सबसे पहले हम चेक कर लेंगे कि साइन एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है। साइन एक्स की इंटीग्रेशन होती है माइनस कॉस एक्स, ठीक है, ये इसकी इंटीग्रेशन आ गई। अब हम जब इस पर फार्मूला लगाएंगे x sine x d x, this is equal to क्या आएगा फार्मूला कि पहले ब्रैकेट लगेगी, ठीक है, first function as it, integral of second that is sine x d x minus integral derivative of first यानी कि एक्स का डेरिवेटिव और सेकंड का इंटेग्रल और इस सारे के साथ डी एक्स और ये ब्रैकेट क्लोज। ये एज इट इज़ साइन का इंटेग्रल अभी हमने फाइंड किया है जो कि था माइनस कॉस एक्स, वो यहाँ पे लिखा, दरमियान में फार्मूला में माइनस है, यहाँ पे फार्मूला लगाया, एक्स का डेरिवेटिव वन होता है वो लिखा, साइन एक्स का इंटेग्रल फिर ऊपर हमने फाइंड किया हुआ था दैट वाज कॉस एक्स और d x as it is. So this is minus x cos x, ये वाला माइनस बाहर आ जाएगा, ये प्लस बन गया, ये मल्टीप्लाई होके कॉस एक्स और डी एक्स रह गया। So this is minus x cos x plus cos x, अब किसकी इंटीग्रेशन है, दैट इज़ द इंटीग्रेशन, इसकी इंटीग्रेशन जो है सॉरी वो आ जाएगी साइन एक्स और plus constant of integration. So here we have minus cos x sine x and plus c. So this is the answer for this integral by parts, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अभी सिर्फ आज हम फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आपने जो चीज़ें आपको पीछे बताई हैं उनको आप देखें, कहीं समझ नहीं आती है तो पूछ लें। कल इंशाल्लाह हम बाकी क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे।